नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का हमारे इस हेल्थ आयोवेदिक प्लान चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम आपको अपने इस वीडियो में खस-खस खाने के फायदे के बारे में बताएंगे खस-खस के हानिकारक प्रभाव के बारे में भी बताएंगे तो आएए जानते हैं खस-खस एक प्रकार का तिलहन है जिसे अंग्रेजी में पप पीसिद्स, बंगाली में पोस्तो, तेलुगू में गसा-गसालू आदी नाम से जाना जाता है भारत में दक्षिन भारत, राजस्थान, बंगाल, छोटा नागपुर में इसकी खेती होती है खस-खस हमें अनेकों प्रकार के रोगों से बचाता है जैसे ह्रिदे रोग, त्वचा रोग, धातुदोश, रक्तविकार, पेशाब की जलन, सांस के रोग, पित रोग, शरीर मिहोन वाले दर्ड, ठकान, आदी है खस-खस के और शदी अगुन, अंगिनत हैं खस-खस में एंटी बैक्टिरियल, एंटी फंगल, एंटी काटालेप्टिक, अनेलजेसिक, एंटी इंफ्लेमेटोरी, संधिशोध, एंटी ऑक्सिडेंट, एंटी र्थरराइटिक, स्टीमूलेंट, मूत्रवर्धक या ड्यूरेटिक, एंटी स्पास्मोडिक, इमाना जैसे बहुत सारे औशदिय गुन होते हैं। इसके इस्तेमाल का तरीका अलग-अलग होता है। तो आएए जानते हैं खस-खस के फाइदे। आयूर्वेदिक जिकित्सा के अनुसार खस-खस का तासीर ठंडा होता है, इसके कारण पेट संबंधी बीमारियों में खस-खस के फाइदे अंगिनत होते हैं। साथ ही खस-खस के और भी बहुत तरह के फाइदे होते हैं। खस-खस तेल का इस्तेमाल दर्द से राहत पाने के लिए किया जाता है। क्योंकि इसका एंटी-इंफ्लेमेटोरी गुन मानस्पेशियों के सूजन को कम करने मों सहायता करता है और हड्डियों को मजबूत बनाने का काम करता है। मूं के छाले के लिए खस-खस का सेवन करना लाबकारी होता है शरीर में पित की मात्रा अधिक हो जाने के कारण मूं में छाले होते हैं। अगर आपको नींग न आने की बीमारी है और नैचुरल तरीके से आप इस से राहत पाना चाहते हैं तो खस-खस के सेवन से आपको मदद मिलेग। क्योंकि खस-खस में जो योगिक होते हैं वह नियूरो ट्रांस्मीटर के उतपादन में सहायक होते हैं जिससे मस्तिष्ट को बहतर तरीके से काम करने में मदद मिलती है। सोने के पहले नहाने के पानी में 5 या 10 बूंद खस-खस का तेल डाल कर नहाना चाहिए। इस से शरीर को ठंडक मिलती है। खस-खस का महक मन और शरीर को शांत करने में मदद कव रता है जैसे अनिद्रा के बीमारी में खस-खस काम करता है ठीक उसी तरह। डिप्रेशन से राहत पाने के लिए खस-खस का इस्तेमाल कर सकते हैं। नहाने के पानी में 5 या 10 बूंद खस-खस का तेल डालें और उससे नहाए। खस-खस का महक और ठंडा तासीर मस्तिष्ट को शांत करने में मदद करता है। इससे तनाव से कुछ हद तक राहत मिलती है। इस्क, बाद आता है। तवचा का संक्रमन या स्किन इन्फेक्शन खस-खस का एंटियोक्सिडेंट, एंटी इंफ्लेमेटोरी गुन और उच्च मात्रा में लिनोलेनिक एसिद तवचा के संक्रमन से राहत दिलाने मदद कार साबित होता है। अगर स्किन इन्फेक्शन का प्रॉबलम है तो खस-खस का इस्तेमाल करने से तवचा के स्थिती में सुधार मिल सकता है। इसके बहतर परिनाम के लिए इसका तवचा परी, स्तेमाल दिन में एक बार कर सकते हैं। अगर तवचा में किसी तरह का घाव या छोटा मोटा जख्म हुआ है, तो नारियल तेल के साथ खस-खस मिलाकर लगाने से जल्दी ठीक होने लगता है। बालों के लिए खस-खस के फायदे, खस-खस में मिनरल जैसा केल्शियम होता है, जो बालों का जढ़ना कम करके नए बाल उगाने में मदद करते हैं। खस-खस के इस्तेमाल सब, बाल चमकदार और स्वस्थ बनते हैं। तो आएए, बालों में खस-खस इस्तेमाल करने का तरीका जानें। नारियल तेल में खस-खस डाल कर उसको अच्छी तरह से तेल में मिला लें। उसके बाद स्कैल्प में लगाएं। बेहतर परिनाम के लिए इसका इस्तेमाल सब्ताह में तीन बार कर सकते हैं। तो आएए जानते हैं। खस-खस के हानिकारक प्रभाव के बारे में। खस-खस का सेवन हमेशा डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही करना चाहिए। अत्यदिक मात्रा में खस-खस का सेवन नहीं करना चाहिए। सर्दी खांसी होने पर खस-खस का सेवन कम मात्रा में करना चाहिए। क्यूंकि खस-खस क तासीर ठंडी होती है. गर भवती महिला या जो मा दूद पिलाती है वह खस-खस का सेवन करने के पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लेए. विडियो पसंद आएं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब और शेर करें. धन्यवाद.